एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आपको देनी है, अगर आप कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में पढ़ा रहे हो या फिर यहाँ पे शिक्षक बनने की सोच रहे हो तो कमेंट सेक्शन में जब भी वो वीडियो बनेगी तो मैं कमेंट सेक्शन में उसका लिंक दे दूंगा, तो ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा और कोशिश कीजिएगा कि उसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक ज़रूर शेयर करें। एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है अपडेट आने वाला है, तो वो मैं आज रात तक वीडियो को अपलोड कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा या फिर चैनल के नए वाले वीडियो सेक्शन में जाकर उसे ढूंढ लीजिएगा। तो चलिए, नमस्कार, मेरा नाम है मिथुन सिंह और आशा कर रहा हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और बिल्कुल अपने पढ़ाई में लगे होंगे। देखिए, झारखंड में शिक्षक भर्ती का निर्देश आ चुका है। शिक्षा विभाग का निर्देश है कि एक महीने में इन भर्तियों को पूरा कर लिया जाए और ये एग्ज़ाम लेकर आपको जो है भर्तियाँ, भर्तियों के विरुद्ध में आपकी जो है नियुक्तियाँ होनी है। देखिए, नोटिफिकेशन भी आ चुका है, सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले एक ज़रूरी सूचना मैं बता दूं, आप लोग क्या सोचते हो, आपकी क्या राय है, झारखंड के निवासी हो आप, तो सबसे पहले तो जोहार आप सभी को। नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि जगरनाथ महतो के निधन के बाद उनके पुत्र को शिक्षा मंत्री बनाया जा रहा है। अच्छी बात यह है कि शिक्षा मंत्री के पुत्र ग्रेजुएट हैं और एलएलबी की पढ़ाई कर रहे हैं वो। और कमेंट करके लेकिन फिर भी बताइएगा आप कि आपको क्या लगता है कि शिक्षा मंत्री के बेटे को शिक्षा मंत्री बनाया जाना चाहिए अथवा नहीं। नीचे कमेंट करके आप यस नो जो भी हो आपकी राय लिखिए। फ्रीडम ऑफ स्पीच बहुत इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी में। तो देखिए, झारखंड शिक्षक भर्ती 2023 के बारे में क्या अपडेट आई है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ, शेयर कर देता हूँ। देखिए, यहाँ से आप देख पाओगे अलग-अलग राज्यों के, सॉरी, अलग-अलग जो डिस्ट्रिक्ट है ना, उसके लिए मैं आपको यहाँ पे नियुक्तियाँ रख देता हूँ। और नीचे कमेंट करके ना आप जिस ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं, झारखंड से जिस ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं, नीचे कमेंट करके उस ज़िले का नाम आप लोग ज़रूर लिख दीजिएगा, मेंशन कर दीजिएगा। यहाँ से देखिए, बोकारो से 10 वैकेंसी आएगी, देवघर से 14, दुमका से 5, गढ़वा से 30, गढ़वा में बहुत सारी वैकेंसी है भैया, गोड्डा में 14, हजारीबाग में 10, खूंटी में 2, लातेहार में 8, पाकुड़ में 10 वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, रामगढ़ में भी 9, साहेबगंज में 9 और सिमडेगा में आपको जो है वैकेंसी दिख जाएगी 7, सरायकेला में 6, पश्चिमी सिंहभूम में 16 वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, तो चतरा में 18, धनबाद में 5, पश्चिमी सिंहभूम में 15, गिरिडीह में 16, गुमला में 30, देखिए गढ़वा और गुमला दोनों में 30-30 वैकेंसी है। जामताड़ा में आपको 7 वैकेंसी देखने को मिलेगा, कोडरमा में 11, लोहरदगा में 2, पलामू में 6, रांची में 5। तो कुल मिलाकर बात यह है कि सबसे ज़्यादा वैकेंसी आएगी कहाँ कहाँ, गढ़वा और गुमला में 30-30 वैकेंसी, देवघर में 14 वैकेंसी आएगी और बोकारो में 10। अब देखिए क्या निर्देश दिया गया है सरकार के द्वारा।
झारखंड कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में एक महीने में दो सौ पैंसठ शिक्षिकाएं की जो बहाली है वो होने वाली है। इन स्कूलों में शिक्षिकाओं को नियुक्त करने के लिए जो आवेदन दिए जा चुके हैं उनकी नियुक्तियां होनी है। देखिए, नियुक्तियां पूरी नहीं हो चुकी है, इसका रीज़न क्या है कि प्रक्रिया को ही कंप्लीट सरकार नहीं करा पा रही है। तो ऐसे में सचिव रवि कुमार जो हैं, शिक्षा सचिव, उनको निर्देश दिया गया कि हर हाल में आपको एक महीने में इन सारे जो भर्तियां हैं इनको कर लेना है। अब देखिए, यहाँ से फिर से आप देख पाओगे कुछ और चीज़ें जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर से विज्ञापन प्रकाशित कर देखिए कार्रवाई की जाएगी, यानी कि जिन्होंने फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया था ना पिछली दफ़ा, हो सकता है कि इन्हीं का बीएड नहीं हो, सीटेट वगैरह या जेटेट वगैरह कुछ भी हो, या फिर आपने देर कर दी थी, फॉर्म आपका नहीं आया था, तो ऐसे में अब आप फिर से विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। और 203 कस्तूरबा विद्यालय में टोटल जो पद खाली हैं वो 1015 हैं, लेकिन फिलहाल सरकार कितनी वैकेंसी निकाल रही है, 200, यहाँ से देख लो आप, यहाँ से आपको दिख रहा होगा दो सौ पैंसठ शिक्षिकाओं के लिए जो है भर्ती यहाँ पे किया जाएगा। याद रखिएगा ई डब्ल्यू एस को इसमें शामिल किया जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है उनको 10% का रिजर्वेशन मिलेगा। ओबीसी भाइयों बहनों और जो एस सी एस टी से जुड़े हुए कैटेगरी से लोग हैं उनको जो सरकार पहले से रिजर्वेशन दे रही थी उनको भी वो जो रिजर्वेशन है वो मिलता रहेगा। सिर्फ ई डब्ल्यू एस वाले को यहाँ पे ऐड किया गया है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि जल्दी से जल्दी तैयारी में लगे रहें, एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद इन सारे शिक्षिकाओं की जो है रिक्रूटमेंट झारखंड के अलग-अलग कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में as a permanent teacher job लग जाएगी। वीडियो आपने यहाँ तक देखा है, बहुत-बहुत आपका शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक शेयर करें, साझा करें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.